खबर जयपुर से, जहां भाजपा द्वारा राजस्थान की चार दिशाओं से शुरू की गई परिवर्तन यात्रा में से एक परिवर्तन यात्रा जो सवाई माधोपुर के रणथंभौर से शुरू हुई थी, सैतालीस विधानसभा में जाकर जयपुर पहुंची। इस परिवर्तन यात्रा का गुलाबी नगर जयपुर में शहर के बीचों बीच छोटी चौपड़ पर जयपुर के प्रथम मेयर एवं किशनपोल के पूर्व भाजपा विधायक के नेतृत्व में पुष्प वर्षा के साथ सैकड़ों भाजपा कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। पूर्व विधायक मोहनलाल गुप्ता ने यात्रा के स्वागत उपरांत कहा कि 2023 के विधानसभा चुनाव में राजस्थान के भ्रष्टाचारी युवा विरोधी, महिला विरोधी सरकार परिवर्तित होकर प्रचंड बहुमत से भाजपा की सरकार बनेगी। उन्होंने कहा कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महिलाओं को लोकसभा एवं विधानसभा में 33 परसेंट आरक्षण देने का जो फैसला किया है वह ऐतिहासिक है, लेकिन कांग्रेस इसका विरोध करके यह साबित कर रही कि कांग्रेस महिलाओं की उन्नति में अवरोध है। परिवर्तन यात्रा जयपुर शहर की सभी विधानसभाओं में होते हुए जबरदस्त जनसैलाब के बीच होते हुए निकली, जिसमें यात्रा का जगह जगह पुष्प वर्षा से स्वागत कर युवा मोर्चा, महिला मोर्चा, अल्पसंख्यक मोर्चा ने अनेक स्थानों पर मंच के द्वारा स्वागत अभिनंदन हुआ। जयपुर शहर में तमाम समाजों, संगठनों द्वारा भी परिवर्तन यात्रा में भागीदार बनते हुए जबरदस्त उत्साह के साथ स्वागत और अभिनंदन हुआ है। जयपुर शहर में पहुंची परिवर्तन यात्रा में पूर्व राष्ट्रीय मंत्री महेंद्र सिंह, प्रदेश महामंत्री भजनलाल शर्मा, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी, जिला अध्यक्ष राघव शर्मा, जयपुर शहर प्रभारी नरेश बंसल, स्थानीय विधायक सहित जयपुर शहर के पदाधिकारी, प्रकोष्ठ मोर्चा सहित मंडलों के अध्यक्ष प्रभारी के साथ हजारों कार्यकर्ता और आमजन मौजूद रहे।